नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा बारह का टॉपिक द्विवर्णता द्वारा ध्रुवण। सबसे पहले हम आपको बता दें ध्रुवण क्या होता है। देखिए दोस्तों, जो प्रकाश की तरंगें होती है वो विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में संचरित होती है और विद्युत चुंबकीय तरंगों में विद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे के लंबवत व तरंग संचरण की दिशा के लंबवत एक समान कला में कंपन करते हैं। यहाँ पर जो विद्युत क्षेत्र है वो अधिकांश ऊर्जा को संचरित करता है। तत्पश्चात विद्युत क्षेत्र सदिशों को हम प्रकाश सदिश कहते हैं, जो कि तरंग संचरण की दिशा के लंबवत चारों ओर उपस्थित होते हैं। अब इन प्रकाश सदिशों को किसी एक तल में व्यवस्थित करने की जो घटना है, प्रोसेस है, उसको हम कहते हैं ध्रुवण। कि जो प्रकाश सदिश प्रकाश तरंग के चारों ओर उपस्थित होते हैं, मौजूद होते हैं, उनको किसी यदि एक तल में व्यवस्थित कर दिया जाता है तो उस घटना को हम कहते हैं ध्रुवण। अब यहां पर है द्विवर्णता द्वारा ध्रुवण। द्विवर्णता क्या है? देखिए दोस्तों, ये भी एक ऐसी घटना है जिसमें जब हम अध्रुवित प्रकाश किसी क्रिस्टल पर डालते हैं तो वह जो क्रिस्टल है वो एक तल में उपस्थित प्रकाश सदिशों को अपने में से पारगमित होने देता है और अन्य जो प्रकाश सदिश होते हैं उनको अवशोषित कर लेता है, तो उसको हम कहते हैं द्विवर्णता। तो द्विवर्णता के पश्चात जो प्रकाश हमें मिलता है वो ध्रुवित प्रकाश होता है। उस प्रकाश में प्रकाश सदिश सिर्फ एक ही तल में उपस्थित होते हैं। एक बार द्विवर्णता को फिर से सुन लीजिए। कुछ विशेष प्रकार के क्रिस्टलों पर जब अध्रुवित प्रकाश आपतित होता है तो वह एक तल में उपस्थित प्रकाश सदिशों को अपने में से पारगमित होने देगा, अन्य सभी प्रकाश सदिशों को अवशोषित कर लेगा, तो उस घटना को हम कहते हैं द्विवर्णता। क्या कहा जाता है? द्विवर्णता कहा जाता है। अब मैं यहां पर डेफिनेशन पुट कर रहा हूं और किस तरीके से अवशोषित होती है अन्य प्रकाश सदिश वो हम आप लोगों को दिखाते हैं। देखिए कि जब कोई क्रिस्टल अपने में से जब कोई अध्रुवित प्रकाश किरण अध्रुवित प्रकाश किरण किसी विशेष प्रकार के किसी विशेष प्रकार के क्रिस्टल पर आपतित होती है, क्रिस्टल पर आपतित होती है तो वह क्रिस्टल वह क्रिस्टल एक तल में उपस्थित एक तल में उपस्थित प्रकाश सदिशों को, एक तल में उपस्थित प्रकाश सदिशों को अपने में से पारगमित होने देता है, अपने में से पारगमित होने देता है। शेष प्रकाश सदिशों को, शेष प्रकाश सदिशों को अवशोषित कर लेता है, सदिशों को अवशोषित कर लेता है, शेष प्रकाश सदिशों को अवशोषित कर लेता है। इस घटना को द्विवर्णता कहते हैं। इस घटना को द्विवर्णता कहते हैं। और द्विवर्णता से जो प्रकाश हमें मिलता है वो ध्रुवित प्रकाश होता है। द्विवर्णता से प्राप्त प्रकाश प्राप्त प्रकाश ध्रुवित प्रकाश होता है। कैसा प्रकाश होगा? ध्रुवित प्रकाश होता है। अब यहां पर हम आप लोगों को बताएंगे कि किस प्रकार से द्विवर्णता से हम ध्रुवित प्रकाश प्राप्त करते हैं। जैसे ये हमारे पास में कोई क्रिस्टल है, हम किसी क्रिस्टल को इस प्रकार से दिखा दें, कोई विशेष प्रकार का क्रिस्टल है, इस पर हम अध्रुवित प्रकाश किरण आपतित करवा रहे हैं। ये हमारे पास में है अध्रुवित प्रकाश, अध्रुवित प्रकाश। अध्रुवित प्रकाश को दिखाने का तरीका देख लीजिए।
हम प्रकाश सदिशों को इस तरीके से दिखाते हैं। जो प्रकाश सदिश हैं उनके कंपन एक तो हम दिखा रहे हैं यहाँ पर बोर्ड के तल में और एक बोर्ड के तल के लंबवत। ये जो मैंने एरो के निशान दिखाए हैं ये प्रकाश सदिश बोर्ड के तल में हैं और जो प्रकाश सदिश बोर्ड के तल के लंबवत होते हैं उनको हमने यहाँ पर इस तरीके से डॉट से प्रदर्शित किया है। तो ये अध्रुवित प्रकाश है जिसमें बोर्ड के तल के लंबवत तथा बोर्ड के तल में दोनों ही प्रकाश सदिश उपस्थित होते हैं। जैसे ये वाली प्रकाश की किरण यहां से इस क्रिस्टल के अंदर प्रवेश करती है तो प्रवेश करेगी तो ये इस तरीके से प्रकाश सदिशों का इसमें अवशोषण होता चला जाएगा। जब धीरे धीरे इनका अवशोषण होगा तो इनके कंपन हैं वो इस तरीके से होंगे, इनकी साइज कम होती चली जाएगी। ये इस तरीके से कम होते होते शून्य की ओर पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पर जो बोर्ड के तल के लंबवत प्रकाश सदिश होते हैं वो प्रकाश सदिश तो फिर भी मौजूद रहते हैं, उस उन तलों के वाले प्रकाश सदिश तो इसमें से पारगमित हो जाते हैं, जबकि बोर्ड के तल वाले जो प्रकाश सदिश हैं वो इस क्रिस्टल के द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं। इधर हमें जो प्रकाश मिलेगा वो इस तरीके का मिलेगा और ये जो प्रकाश होता है वो समतल ध्रुवित प्रकाश होता है। ये है समतल ध्रुवित प्रकाश, समतल ध्रुवित प्रकाश है। इसके जो प्रकाश सदिशों के कंपन है वो बोर्ड के तल के लंबवत है और ये द्विवर्णता में प्रयुक्त क्रिस्टल है, द्विवर्णता में प्रयुक्त क्रिस्टल है और विशेष प्रकार का क्रिस्टल होता है। और इसमें जो प्रकाश सदिश से देख लेंगे दोस्तों कि यहाँ पर प्रकाश सदिश इस तरीके से थे, धीरे धीरे ये अवशोषित होते चले जाएंगे और जब इसमें से प्रकाश बाहर निकलेगा तो वो समतल ध्रुवित प्रकाश ही होता है। केवल बोर्ड के तल के लंबवत जो प्रकाश सदिशों के कंपन होते हैं वो शेष रहते हैं, बाकी के सारे के सारे इस क्रिस्टल के द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं। तो ये जो घटना है इसको हम द्विवर्णता कहते हैं कि अध्रुवित प्रकाश से हम ध्रुवित प्रकाश प्राप्त करते हैं। इस घटना को हम कहते हैं द्विवर्णता और द्विवर्णता से हम ध्रुवित प्रकाश प्राप्त करते हैं। अब हम एक एग्जाम्पल लेंगे द्विवर्णता पर आधारित पोलेराइड। काफी पॉपुलर एग्जाम्पल है। पोलेराइड होता क्या है और उसके उपयोग क्या हैं अब हम देखेंगे।
अब हम बात करेंगे पोलेराइड की। पोलेराइड है क्या? पोलेराइड द्विवर्णता के सिद्धांत पर काम करता है। इसकी सहायता से हम अध्रुवित प्रकाश को ध्रुवित प्रकाश में रूपांतरित करते हैं, बदल सकते हैं। इसकी बनावट क्या होती है वो सुन लीजिए कि नाइट्रोसेल्यूलोज की जो परतें होती है उनके मध्य भाग में, बीच में हर्पेथाइट रख देते हैं या कुनेन का आयोडोसल्फेट उसके मध्य में रख देते हैं, तो जो निर्मित भाग होता है, जिससे निर्माण होता है, वही है पोलेराइड। एक बार फिर से सुन लीजिए, नाइट्रोसेल्यूलोज की परतों के मध्य आयोडोसल्फेट, कुनेन का आयोडोसल्फेट या हर्पेथाइट रख दिया जाता है, तो प्राप्त जो व्यवस्था है उसको ही हमें पोलेराइड कहते हैं। अब पोलेराइड के उपयोग क्या-क्या हैं? देखिए, सबसे पहला जो इसका मूल कार्य है वो है अध्रुवित प्रकाश को ध्रुवित प्रकाश में रूपांतरित करना। तो ये अध्रुवित प्रकाश को किसमें रूपांतरित कर देता है? ध्रुवित प्रकाश में रूपांतरित कर देता है। द्विवर्णता के सिद्धांत पर कार्य करता है। इसका जो दूसरा उपयोग है वो सुन लीजिए, ये जो गाड़ियों की हेडलाइट होती है उसमें इसका प्रयोग होता है ताकि जो प्रकाश की तीव्रता है वो कम हो जाए। प्रकाश की तीव्रता क्या हो जाए? कम हो जाए। गाड़ियों की जो हेडलाइट है उसमें इसका प्रयोग किया जाता है ताकि रात में जो गाड़ियों की हेडलाइट से आने वाली जो प्रकाश की रोशनी है, रोशनी की जो चकाचौंध है वो कम हो सके। इसके साथ में जो गाड़ियों में लगे पारदर्शी कांच होते हैं, सामने का जो कांच होता है उसमें उसको भी पोलेराइड से ही बनाया जाता है ताकि उसमें भी प्रकाश कम तीव्रता का ही प्रवेश कर सके। इसके साथ में धूप के चश्मों में भी पोलेराइड का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा हम पोलेराइड को ध्रुवित और अध्रुवित प्रकाश के संसूचन में भी इसको यूज में ले सकते हैं। तो एक एक करके इसके बारे में संपूर्ण जानकारी अब हम पुट करेंगे, बोर्ड पर आप देखेंगे। देखिए पोलेराइड क्या है। सर्वप्रथम तो हम इसका सिद्धांत बताते हैं कि पोलेराइड द्विवर्णता के सिद्धांत पर कार्य करता है। पोलेराइड द्विवर्णता, द्विवर्णता के सिद्धांत पर कार्य करता है, सिद्धांत पर कार्य करता है, द्विवर्णता के सिद्धांत पर कार्य करता है।
इससे इससे ध्रुवित प्रकाश प्राप्त किया जाता है, ध्रुवित प्रकाश प्राप्त किया जाता है। इसकी सहायता से हम ध्रुवित प्रकाश को प्राप्त कर सकते हैं। फिर हम बात करते हैं पोलेराइड की बनावट। पोलेराइड की बनावट, बनावट किस प्रकार की होती है। देखिए, पोलेराइड का निर्माण करने के लिए हम क्या करेंगे, नाइट्रोसेलुलोज की परतों के मध्य कुनेन का आयोडोसल्फेट या हर्पेथाइट को रख देते हैं, जिनसे इनके प्रकाश सदिश जो क्रिस्टल है उसमें भी परतें एक दूसरे के समांतर व्यवस्थित हो जाती है और उन समांतर जो प्रकार व्यवस्थित क्रिस्टल की जो परतें हैं उनमें से ही प्रकाश सदिश पारगमित होते हैं, अन्य सभी प्रकाश सदिश उनके द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं। तो पोलेराइड का निर्माण करने के लिए, पोलेराइड का निर्माण करने के लिए, निर्माण करने के लिए नाइट्रोसेलुलोज की परतों के मध्य नाइट्रोसेलुलोज, नाइट्रोसेलुलोज की परतों के मध्य, परतों के मध्य कुनेन का आयोडोसल्फेट, कुनेन का आयोडोसल्फेट, कुनेन का आयोडोसल्फेट रख देते हैं या हर्पेथाइट, हर्पेथाइट, कुनेन का आयोडोसल्फेट रख देते हैं या हम हर्पेथाइट को रखा जाता है, को रखा जाता है, जिससे जिससे देखिए दोस्तों नाइट्रोसेलुलोज की परतों के मध्य हम कुनेन का आयोडोसल्फेट और या हम रख सकते हैं हर्पेथाइट रख देते हैं, जिससे क्रिस्टल के प्रकाशिक अक्ष, क्रिस्टल के प्रकाशिक अक्ष एक दूसरे के समांतर हो जाते हैं, एक दूसरे के समांतर हो जाते हैं।
एक दूसरे के समांतर हो जाते हैं। जब जब पोलेराइड पर जब पोलेराइड पर अध्रुवित प्रकाश आपतित होता है, अध्रुवित प्रकाश आपतित होता है, अध्रुवित प्रकाश आपतित होता है, तो प्रकाशिक अक्ष, क्रिस्टल के प्रकाशिक अक्ष, क्रिस्टल के प्रकाशिक अक्ष के समांतर, प्रकाशिक अक्ष के समांतर के प्रकाश सदिश, प्रकाश सदिश पारगमित हो जाते हैं, पारगमित हो जाते हैं। शेष प्रकाश सदिश अवशोषित हो जाते हैं, शेष प्रकाश सदिश, शेष प्रकाश सदिश अवशोषित हो जाते हैं। जो प्रकाश सदिश क्रिस्टल के होते हैं, प्रकाशिक अक्ष क्रिस्टल में बनते हैं, उनके समांतर जो प्रकाश सदिश होते हैं वो तो पारगमित हो जाएंगे, बाकी के सारे के सारे अवशोषित हो जाते हैं। तो ये इसकी बनावट थी, पोलेराइड की बनावट। अब उसके पश्चात हम बात करते हैं पोलेराइड के उपयोग। पोलेराइड के उपयोगों में आप देखेंगे, Poleraid k upyog, सबसे पहला और जो महत्वपूर्ण उपयोग है वो यही है कि इसकी सहायता से ध्रुवित प्रकाश प्राप्त किया जाता है। तो अध्रुवित प्रकाश से ध्रुवित प्रकाश प्राप्त करने में तो पहला जो उपयोग है वो है प्रकाश के ध्रुवण में। तो अध्रुवित प्रकाश से ध्रुवित प्रकाश यदि आप प्राप्त कर रहे हैं, इसका मतलब है कि वहां पर प्रकाश का ध्रुवण होता है। दूसरा जो इसका यूज है गाड़ियों की हेडलाइट में, गाड़ियों की हेडलाइट, गाड़ियों की हेडलाइट में इसका उपयोग क्यों होता है वो समझ लीजिए कि रात में गाड़ियों की हेडलाइट से जो प्रकाश निकलता है उसकी चकाचौंध काफी ज्यादा होती है और उस चकाचौंध को कम करने के लिए पोलेराइड के पोलेराइड के कांच का प्रयोग किया जाता है, पोलेराइड का यूज होता है, जिससे उसमें से जो पारगमित प्रकाश है उसकी तीव्रता कम हो जाएगी, उसमें सिर्फ एक ही दिशा में प्रकाशिक सदिश उपस्थित होंगे। तो गाड़ियों की हेडलाइट में पोलेराइड का उपयोग होता है। गाड़ियों के जो पारदर्शी कांच होते हैं, गाड़ियों के पारदर्शी कांच में भी, गाड़ियों के पारदर्शी कांच में, गाड़ियों के जो पारदर्शी कांच होते हैं उसमें भी पोलेराइड का उपयोग होता है। उससे क्या होता है कि गाड़ी में जो प्रवेश करने वाला, जैसे सामने वाली जो गाड़ी है उसकी हेडलाइट से जो प्रकाश आता है, ये रात के समय की बातें हैं दोस्तों, तो उस प्रकाश की तीव्रता काफी ज्यादा होती, चकाचौंध काफी ज्यादा होती है, सामने कुछ भी दिखाई नहीं देता। तो जो ड्राइवर के सामने लगा जो ग्लास होता है उस ग्लास को भी पोलेराइड से बना लिया जाता है ताकि उस गाड़ी में प्रवेश करने वाला जो प्रकाश है उसकी तीव्रता भी कम हो सके। तो गाड़ियों की जो पारदर्शी फ्रंट का जो कांच होता है, पारदर्शी कांच, उसमें भी पोलेराइड का उपयोग कर लिया जाता है। इसके साथ में आप देखेंगे कि ध्रुवित और अध्रुवित प्रकाश के संसूचन में, ध्रुवित व अध्रुवित, ध्रुवित व अध्रुवित प्रकाश के संसूचन में, प्रकाश के संसूचन में, संसूचन का मतलब है पता लगाना कि कोई भी प्रकाश ध्रुवित प्रकाश है या नहीं है, इसका पता लगाने के लिए भी पोलेराइड का उपयोग किया जाता है। इस पर भी हम एक वीडियो बना रहे हैं, मेलस का नियम भी आप देखेंगे कि ध्रुवित और अध्रुवित प्रकाश का हम संसूचन किस तरीके से करेंगे, इसके ठीक बाद का वीडियो है। आप यहां पर देखेंगे कि जो धूप के चश्मे होते हैं, धूप के चश्मे, उसमें भी पोलेराइड का प्रयोग ही होता है। तो धूप के चश्मे में भी पोलेराइड का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये थे पोलेराइड के उपयोग और ये था पोलेराइड किस प्रकार से बनता है, किस सिद्धांत पर काम करता है। और इस वीडियो में आपने देखा द्विवर्णता द्वारा ध्रुवण किस तरीके से होता है। आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।